नमस्कार आप देख रहे हैं यूपी फटाफट मैं हूँ आपके साथ नेहा परिहार नज़र डालते हैं यूपी की खबरों पर कैबनेट मंत्री अनिल राजभर ने बल्या में कारिक्रम के मुख्य अतिती की तौर पर शुर्कत की जहां उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ओम प्रकाश और वेसी सरीखे लोग समाज के दुश्मन हैं वहीं दिल्ली के सिक्षा मंत्री मनीश सौधिया को सडक शाप राजनीती करने वाला बताया प्रदेश में गौशालाओं में गायों की मौत को लेकर कॉंग्रेस द्वारा प्रदर्शन किया गया ललितपुर में कॉंग्रेस पार्टी ने गाय बचाओ पद यात्रा निकाली कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजलल्लू के नेत्रुत म यात्रा शुरू ही जिसमें सैक्डो कॉंग्रेसी कारिकरताओं सहित जिले के वरिष्ट निता भी शामिल रहे। आगरा के SSP बलु कुमार ने अपराद और अपराधियों पर अंकुष लगाने के लिए अभियान चलाया। इसी के तहट SSP की पुलिस टीम ने जुवे के अड़े पर छापे मार कारिवाई की। इस दौरान पुलिस ने घेरा बंदी कर तीन जुवारियों को मौके से दबोच जुवारियों के पास से पुलिस ने 96,000 नगदी भी बरामत की है। 38,000 की नगदी वा मुबाईल फोन भी बरामत किये हैं। पकड़े गए पदमाशों पर लूट हत्या चोरी डकैती समेत तमाम संगीन धाराओं में तीन दर्जन से अधिक मुकद में दर्ज है। वाइरल होते ही पुलिस महकमे में हडकम मजगया पुलिस ने आरोपी की गिरफतारी के लिए तलाश चुरू कर दी है। आगरा के खंदौली थाना के नगला आरजुन गाओं के बाहर पेड़ पर फंदे से लटकता युवा का शौ मिलने से इलाके में हडकम मजगया मृता के परिजनों का रो रो कर बुरहाल है। सूशना पर पहुची पुलिस मामले की ज्याच में जुटी है। युपी फटा फट में फिलाल इतना ही खबरों के लिए बने रही है न्यूज वर्ड इंडिया के साथ। नमस्कार।